गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारा study group mission civil services में। मैं आपका दोस्त Abhi Chauhan एक बार फिर से नया वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें जून 2019 के करंट अफेयर्स हैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे टॉपिक वाइज पहले प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम, फिर प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम, फिर प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम और उसके बाद रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। और देख रहा हूँ सभी <clears throat> दोस्तों को, मैक्सिमम लोगों को पसंद आ रही है मेरी वीडियो। और जिनकी भी करंट अफेयर्स बहुत लोगों ने मतलब पर्सनली ईमेल करके भी मेरे को बोला कि सर बहुत हेल्पफुल है, वीक स्टूडेंट के लिए भी है, न्यू स्टूडेंट के लिए भी है, और जो एग्ज़ाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी। तो थैंक यू सो मच. और पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। तो प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम में जून 2019 में सबसे पहला पॉइंट जो है वो है इक्यूब इक्यूब विजन प्लान जो है, इसमें कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग द्वारा इसे जारी किया गया है। मतलब कि education quality upgradation and inclusion programme है ना। इक्यूब का फुल फॉर्म होता है education quality upgradation and inclusion programme. इसका उद्देश्य है उच्च शिक्षा में सुधार हेतु ना, क्योंकि इक्यूब विजन प्लान जो है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया जाता है। इसका उद्देश्य है उच्च शिक्षा में सुधार के लिए। अगला पॉइंट है कि गो ट्राइब्स कैंपेन जनजातीय राज्य मंत्री द्वारा, है ना, जनजातीय राज्य मंत्री द्वारा जारी किया जाता है गो ट्राइब्स कैंपेन। इसका उद्देश्य था कि जनजातीय उत्पादों के उपयोग को व्यापक रूप से बढ़ाना, है ना। एक सीमित क्षेत्र में ही रह जाता है, इसलिए इसको व्यापक रूप से, क्योंकि जनजातीय उत्पाद जो है एक सीमित क्षेत्र पर रह जाता है क्योंकि उनके पास साधन नहीं होते हैं। तो जनजातीय राज्य मंत्री क्या करते हैं कि उनको, उनके उपयोग को ना, उत्पादों को, उत्पादों के उपयोग को व्यापक रूप से बढ़ावा देते हैं। तो इसका गो ट्राइब्स कैंपेन इसी का उद्देश्य है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि समग्र स्वास्थ्य सूचकांक, यानी नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है ये समग्र स्वास्थ्य सूचकांक, जिसमें शीर्ष स्थान पर केरल, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र है और अंतिम स्थान पर उत्तर प्रदेश है, ठीक है। और केंद्र शासित प्रदेश में सबसे ऊपर है दादर नगर हवेली, है ना। तो अभी आपको पता होगा कि छब्बीस जनवरी 2020 से ही दादर नगर और हवेली और दमन एवं दीव को एक कर दिया गया है, है ना, जिसकी राजधानी दमन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
अगला पॉइंट है कि नीति आयोग की प्रशासनिक परिषद की पांचवी बैठक हुई, ठीक है ना। नीति आयोग की प्रशासनिक परिषद की पांचवी बैठक हुई, जिसका लक्ष्य 2022 तक न्यू इंडिया बनाने का एवं 2024 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का रखा गया है, ठीक है। नीति आयोग की प्रशासनिक परिषद की पांचवी बैठक हुई, जिसमें क्या लक्ष्य रखे गए? दो लक्ष्य रखे गए। पहला रखा गया कि 2022 तक न्यू इंडिया बनाने का, और दूसरा लक्ष्य था कि 2024 तक पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का, है ना। चलिए अगला पॉइंट है कि कालेश्वर लिफ्ट सिंचाई परियोजना जो तेलंगाना में शुरू किया गया था, कालेश्वर लिफ्ट सिंचाई परियोजना तेलंगाना में ये किया गया है। गोदावरी नदी पर स्थित विश्व की सबसे बड़ी मल्टी स्टेज लिफ्ट सिंचाई परियोजना है ये, याद रखिएगा। ये इसलिए चर्चा में है, इसलिए इसको मैंने नोट कराया है कि गोदावरी नदी पर स्थित है ये और विश्व की सबसे बड़ी मल्टी स्टेज लिफ्ट सिंचाई परियोजना है। कौन सी सिंचाई परियोजना? तो कालेश्वर लिफ्ट सिंचाई परियोजना जो तेलंगाना में है, ठीक है ना। चलिए अगला पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है एनपीपी यानी कि नेशनल पीपल्स पार्टी, ठीक है। इसको चुनाव आयोग द्वारा आठवीं राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया। क्वेश्चन आया भी था शायद पिछले पेपर में, बिहार का शायद एसआई वाले पेपर में ही आया था, अगर मेरी याददाश्त ठीक है तो। तो मैं ये बोलूँ कि एनपीपी नेशनल पीपुल्स पार्टी को चुनाव आयोग द्वारा आठवीं राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। याद रखिएगा कि आठवीं राष्ट्रीय पार्टी, तो अब कुल कितने हो गए? आठ। तो आठवीं राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा किसको दिया गया? एनपीपी को, नेशनल पीपुल्स पार्टी को, ठीक है ना। चलिए जल संसाधन, अगला पॉइंट है कि जल संसाधन नदी विकास एवं गंगा कायाकल्प मंत्रालय एक ही है ना। कैसे कैसे? जल संसाधन नदी विकास एवं गंगा कायाकल्प मंत्रालय को पुनर्गठित कर जल शक्ति मंत्रालय का गठन किया गया, ठीक है ना। जल संसाधन मंत्रालय जो था अलग था और नदी विकास एवं गंगा कायाकल्प जो था वो अलग था। इन सबको पुनर्गठित करके जल शक्ति मंत्रालय बना दिया गया है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है कि गुजरात के रयोली गांव में भारत के पहले डायनासोर संग्रहालय एवं जीवाश्म पार्क का उद्घाटन मुख्यमंत्री विजय रूपाणी द्वारा किया गया। मतलब गुजरात के रयोली गांव में, ठीक है, कौन सा रयोली, रंगोली आप लोग देखते हैं, बनाते हैं सब लोग, ज़्यादा मैक्सिमम गर्ल्स लोग। तो ये याद रखना है कि गुजरात के रयोली गांव, रंगोली याद रखिएगा, है ना। तो कि गुजरात में नवरात्रि में रंगोली बनाई जाती है, गरबा खेला जाता है, है ना। तो वही है कि गुजरात के रयोली गांव में भारत के पहले डायनासोर संग्रहालय एवं जीवाश्म पार्क का उद्घाटन मुख्यमंत्री विजय रूपाणी द्वारा किया गया। चलिए अगला वही था अभी चलिए आगे बढ़ते हैं अगला पॉइंट की ओर कि बांचा गांव जो मध्य प्रदेश में स्थित है, बांचा गांव जो मध्य प्रदेश में स्थित है, देश का पहला सौर रसोई वाला गांव बना है। सौर रसोई, ठीक है ना, हाँ याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, इसलिए इसको मैंने नोट कर रहा है कि देश का पहला सौर रसोई वाला गांव कहाँ है, तो बांचा गांव कहाँ है, तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। भारत के पहले डिजिटल गार्डन का निर्माण केरल राज्य में किया जाएगा। भारत के पहले डिजिटल गार्डन का निर्माण केरल राज्य में किया जाएगा। डिजिटल गार्डन ना, कहाँ, केरल में। चलिए अगला पॉइंट है कि माँ बाप की सेवा न करने पर जेल भेजने का फैसला बिहार सरकार द्वारा लिया गया है ना। बिहार स्पेशल क्वेश्चन में भी आ जाएगा ये कि माँ बाप की सेवा जो नहीं करेगा उसको जेल भेजने, भेज दिया जाएगा। इसका ये फैसला किसने लिया, तो बिहार सरकार ने लिया। चलिए अगला पॉइंट है कि बिहार के मुजफ्फरपुर में एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम यानी कि चमकी बुखार, सुना होगा आप सबने कि चमकी बुखार बहुत चली थी जो मुजफ्फरपुर में बहुत ज़्यादा, बहुत लोगों ने ये कहा था कि लीची खाने से हो रहा है, लीची खाना, लीची का मतलब लीची बेचने वालों पर इसका बहुत असर भी पड़ा था, है ना। तो बिहार के मुजफ्फरपुर में एक्यूट इंसेफ्लाइटिस सिंड्रोम यानी कि चमकी बुखार से सौ से भी अधिक बच्चों की मौत हो गई थी। और अगला पॉइंट है कि तंबाकू नियंत्रण के लिए राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को डब्ल्यू एच ओ पुरस्कार 2019 दिया गया। शायद ये मैंने मैं 2019 में भी आपको बताया था, मैं का जब करंट अफेयर्स बताया था उसमें बताया था कि तंबाकू नियंत्रण के लिए 2019 पुरस्कार राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को दिया गया W H O world health organisation के द्वारा, ठीक है ना। अगला पॉइंट है कि बौद्ध धर्म से संबंधित चौखंडी स्तूप जो कि सारनाथ में है, याद रखिएगा। अब हिस्ट्री का भी यहाँ पे आ गया कि चौखंडी स्तूप कहाँ है, सारनाथ। बौद्ध धर्म से संबंधित चौखंडी स्तूप सारनाथ को राष्ट्रीय महत्व का संरक्षित क्षेत्र भारतीय पुरातत्व संरक्षण विभाग द्वारा घोषित कर दिया गया, ठीक है। राष्ट्रीय महत्व का संरक्षित क्षेत्र किसके द्वारा, तो भारतीय पुरातत्व संरक्षण विभाग द्वारा घोषित किया गया। अगला पॉइंट है कि हाल ही में तेईसवां सिंधु दर्शन महोत्सव जो कि लेह में मनाया गया है, ठीक है ना। तेईसवां सिंधु दर्शन महोत्सव कहाँ मनाया गया है, लेह में। चलिए अगला पॉइंट है कि नागालैंड के जुक्कू घाटी को प्लास्टिक मुक्त जोन घोषित किया गया है। जुक्कू घाटी कहाँ, नागालैंड के, इसको प्लास्टिक मुक्त जोन घोषित किया गया। ये प्रमुख राष्ट्रीय घटनाक्रम थे। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम।
उसके जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम के जून 2019 में पहला पॉइंट है कि क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में, ठीक है ना, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में सबसे प्रथम स्थान यानी शीर्ष स्थान मैसाचुसेट्स, है ना, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो कहाँ है, अमेरिका, इसको दिया गया है, प्रथम स्थान मिला है किसको, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो अमेरिका में है, इसको क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2020 में प्रथम स्थान मिला है। अगला पॉइंट है कि हाल ही में जारी यातायात सूचकांक 2018 में विश्व के सर्वाधिक भीड़भाड़ यानी कंजस्टेड वाले शहरों में मुंबई शीर्ष पर रहा है, ठीक है ना। हाल ही में जारी यातायात सूचकांक 2018 में, याद रखिएगा, यातायात सूचकांक 2018 में विश्व के सर्वाधिक भीड़भाड़ यानी कंजस्टेड वाले शहरों में सबसे शीर्ष पर, सबसे ऊपर कौन रहा, तो वो है मुंबई। चलिए देखिए, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो है ये सब जो बहुत पूछता है, तो मैंने यहाँ भी नोट करा है कि चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन है ना, चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन जापान में, जापान के ओसाका में <clears throat> किया गया, जिसका थीम था मानव केंद्रित भविष्य समाज। क्या था थीम? मानव केंद्रित भविष्य समाज। तो पंद्रहवां जी ट्वेंटी सऊदी अरब में होगा और सत्रहवां भारत 2022 में होगा। याद रखिएगा कि चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ओसाका जापान में हुआ, जिसका थीम था मानव केंद्रित भविष्य समाज। पंद्रहवां जी ट्वेंटी सऊदी अरब और सत्रहवां भारत 2022 में होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब जी ट्वेंटी के बाद अगला है एस सी ओ शिखर सम्मेलन। उन्नीसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन जो है बिश्केक किर्गिस्तान में मनाया गया है ना। शिखर सम्मेलन बिश्केक किर्गिस्तान में हुआ, याद रखिएगा। बिस्किट खाते हैं ना तो बिस्किट से बिश्केक, याद रखिएगा किर्गिस्तान। चलिए अगला पॉइंट है कि हाल ही में एशिया मीडिया शिखर सम्मेलन कंबोडिया में आयोजित हुआ है। एशिया मीडिया शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो कंबोडिया में हुआ। चलिए अगला पॉइंट है कि न्यूजीलैंड ने दुनिया का पहला वेल बीइंग बजट पेश किया। पहला क्या, कौन सा बजट, कैसा? तो वेलबींग बजट पेश किया, जिसका उद्देश्य आर्थिक विकास की दर की जगह लोगों के कल्याण को प्रमुखता देना था। आर्थिक विकास की दर की जगह लोगों के कल्याण को प्रमुखता देना था। यह है लोक विकास, ऐसा हर देश में होना चाहिए। ये मेरी अपनी थिंकिंग है, तो मैंने आप सबसे शेयर कर दिया कि न्यूजीलैंड ने जैसा दुनिया का पहला वेलबींग बजट पेश किया, जिसका उद्देश्य क्या था कि आर्थिक विकास की दर की जगह लोगों के कल्याण को प्रमुखता देना था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की ओर। अगला पॉइंट है कि ब्रिटिश हेराल्ड ने एक रीडर्स पोल में नरेंद्र मोदी को वर्ष 2019 का सबसे ताकतवर व्यक्ति चुना है।
ब्रिटिश हेराल्ड ने एक रीडर्स पोल में नरेंद्र मोदी को वर्ष 2019 का सबसे ताकतवर व्यक्ति चुना है। हाल ही में कनाडा ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया है। कनाडा ने क्या करा है? एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वितीय कार्यकाल की पहली विदेश यात्रा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वितीय कार्यकाल की पहली विदेश यात्रा मालदीव एवं श्रीलंका की रही है। या तो पूछ सकते हैं ना कि द्वितीय कार्यकाल जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की थी उसकी पहली विदेश यात्रा कहाँ की रही? तो मालदीव एवं श्रीलंका की रही। चलिए अगला पॉइंट है कि सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने बांग्लादेश एवं दक्षिण कोरिया में डीडी चैनल के प्रसारण के लिए समझौता किया है। ठीक है ना, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने बांग्लादेश एवं दक्षिण कोरिया में डीडी नेशनल के प्रसारण के लिए समझौता किया। ये था प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम। अब हम लोग पढ़ेंगे प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम। इसमें जून 2019 में क्या है, <clears throat> पहला पॉइंट है कि लक्ष्मी विलास बैंक एवं इंडिया बुल्स के विलय को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने मंजूरी दे दी है। किसको किसको? लक्ष्मी विलास बैंक एवं इंडिया बुल्स, इसके विलय को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने मंजूरी दे दी। अगला पॉइंट है कि फेसबुक ने 2020 में लिब्रा नामक क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करने की घोषणा की है। फेसबुक ने 2020 में लिब्रा नामक क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करने की घोषणा की। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला पॉइंट है कि विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड अमेजन बना है। नहीं, विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड अमेजन बना है। अगला पॉइंट है कि जापान ने भारत के पूर्वोत्तर राज्य में चल रही नई परियोजनाओं में निवेश करने का निर्णय लिया है। जापान ने भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में चल रही नई परियोजनाओं में निवेश करने का निर्णय लिया। पूर्वोत्तर राज्यों में आठ आते हैं, ठीक है ना। चलिए अगला अगला क्वेश्चन है कि <clears throat> sorry point है कि भारत सरकार ने क्षय रोग के उन्मूलन हेतु विश्व बैंक से 400 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया है। याद रखिएगा, भारत सरकार ने क्षय रोग के उन्मूलन हेतु विश्व बैंक से 400 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया। चलिए अगला पॉइंट है कि अमेरिका ने भारत को जीएसपी यानी कि जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस की सूची से बाहर निकाला। याद होगा तो शायद मार्च में भी हम लोगों ने ये पढ़ा था, उसको मैंने एक बार फिर से रिपीट कर दिया है कि अमेरिका ने भारत को जीएसपी यानी जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस की सूची से बाहर निकाला है। अगला पॉइंट है कि यूएन द्वारा विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या 2027 तक चीन की जनसंख्या से अधिक हो जाएगी। ठीक है ना, मतलब यूएन द्वारा विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या को 2027 तक चीन की जनसंख्या से अधिक होने की उम्मीद जताई है, संभावना जताई है। अगला पॉइंट है रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी।
मतलब अगला टॉपिक है रक्षा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी। इसमें पहला कि ऑपरेशन बंदर, बालाकोट में जो स्ट्राइक का कोड था और उसका नाम था ऑपरेशन बंदर, है ना। <clears throat> Balakot में एयर स्ट्राइक हुआ था जिसमें ऑपरेशन का नाम बंदर रखा था। और एक और है कि भारतीय नौसेना द्वारा समुद्री सुरक्षा हेतु खाड़ी क्षेत्र यानी कि पारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी में चलाया गया। इस ऑपरेशन का नाम था संकल्प, ठीक है। ऑपरेशन बंदर तो बालाकोट स्ट्राइक का कोड, ऑपरेशन संकल्प तो भारतीय नौसेना द्वारा समुद्री सुरक्षा हेतु खाड़ी क्षेत्र यानी कि फारस की खाड़ी, ओमान की खाड़ी में चलाया गया। चलिए अगला पॉइंट है कि ऑपरेशन सनराइज टू, इसमें क्या है? इसमें है कि भारत एवं म्यांमार की सेनाओं द्वारा आतंकवादी शिविरों को नष्ट करने के लिए संयुक्त ऑपरेशन चलाया गया। भारत एवं म्यांमार की सेनाओं द्वारा आतंकवादी जहाँ पर शिविर बनाकर रहते हैं उसको नष्ट करने के लिए संयुक्त दोनों ने मिलकर ऑपरेशन किया, जिसका नाम रखा ऑपरेशन सनराइज टू। चलिए अगला आया रमन 1.0, ठीक है। रमन 1.0 उपकरण का उपयोग खाद्य पदार्थ में मिलावट की जांच हेतु करा गया, ठीक है ना। रमन 1.0 उपकरण का उपयोग खाद्य पदार्थ में मिलावट की जांच हेतु किया गया। अगला पॉइंट है कि भारत ने अंतरिक्ष युद्ध प्रणाली और प्रगति को विकसित करने के लिए डिफेंस स्पेस रिसर्च एजेंसी मतलब डीएसआरए के गठन को मंजूरी दी। भारत ने अंतरिक्ष युद्ध प्रणाली और प्रगति को विकसित करने के लिए डिफेंस स्पेस रिसर्च एजेंसी यानी कि डीएसआरए, याद रखिएगा DSRA defence space research agency के गठन को मंजूरी दी। अगला पॉइंट है नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी ने दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन एवरेस्ट के बालकनी क्षेत्र में स्थापित किया, जो 8430 मीटर है। नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी एनजीएस ने दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन एवरेस्ट के बालकनी क्षेत्र में स्थापित किया, जिसकी ऊंचाई 8430 मीटर है। अगला पॉइंट है कि दिल्ली मेट्रो ने सौर ऊर्जा से मेट्रो परिचालन के बाद बायो बिजली से मेट्रो का प्रचलन प्रारंभ किया है, ठीक है ना। अगला पॉइंट है कि हाल ही में डीआरडीओ ने हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल मतलब H S T D V, H S T D V का क्या फुल फॉर्म है कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का परीक्षण अब्दुल कलाम द्वीप उड़ीसा से किया है। याद रखिएगा, मतलब सीधा सीधा समझ लीजिए कि हाल ही में डीआरडीओ ने हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल का परीक्षण अब्दुल कलाम द्वीप यानी कि ओडिशा से किया।
अगला पॉइंट है कि भारत सरकार द्वारा इजराइल से 100 से अधिक स्पाइस बम खरीदने के लिए 300 करोड़ का समझौता किया गया है। ठीक है ना, भारत सरकार ने इजराइल से 100 से अधिक स्पाइस बम खरीदने के लिए 300 करोड़ का समझौता किया है। चलिए अगला और आखिरी पॉइंट है कि हाल ही में इसरो द्वारा वर्ष 2030 तक अपना स्वयं का अंतरिक्ष स्पेस सेंटर सॉरी स्टेशन स्थापित करने की घोषणा कर दी गई है। मतलब इसरो ने घोषणा कर दिया है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने, कि 2030 तक हम अपना स्वयं का अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन स्थापित करेंगे। तो दोस्तों ये था जून 2019 का करंट अफेयर्स, जो आप सबको बहुत उम्मीद है बहुत पसंद आएगा और बहुत हेल्पफुल होगा आप सबके लिए। मैं बड़ी कोशिश करता हूँ कि ऐसे टॉपिक्स को लाऊं जो आप सबके लिए बहुत हेल्पफुल हो। चलिए एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं। राष्ट्रीय घटनाक्रम में जून 2019 में पहला पॉइंट था इक्विप विजन प्लान, यानी कि education quality upgradation and inclusion programme मानव संसाधन विकास मंत्रालय के उच्च शिक्षा विभाग द्वारा जारी किया, जिसका उद्देश्य रखा गया उच्च शिक्षा में सुधार। फिर था गो ट्राइब्स कैंपेन, जनजातीय राज्य मंत्री द्वारा जारी किया जाता है, जो कि जन इसका उद्देश्य रखा गया था <coughs> कि जनजातीय उत्पादों के उपयोग को व्यापक रूप से बढ़ाना। ठीक है, अगला पॉइंट था कि समग्र स्वास्थ्य सूचकांक नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें शीर्ष स्थान पर था केरल, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र, और अंतिम स्थान में उत्तर प्रदेश। और केंद्र शासित यानी कि यूनियन टेरिटरीज प्रदेश में, यूनियन टेरिटरीज में शीर्ष स्थान पर दादर नगर हवेली। चलिए अगला पॉइंट है कि नीति आयोग की प्रशासनिक परिषद की पांचवी बैठक हुई, जिसका लक्ष्य रखा गया कि 2022 तक न्यू इंडिया बनाएंगे और 2024 तक भारत को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाएंगे। अगला पॉइंट था कि कालेश्वर लिफ्ट सिंचाई योजना, जो कि तेलंगाना में है, गोदावरी नदी पर है ये, और विश्व की सबसे बड़ी मल्टी एसेस लिफ्ट सिंचाई परियोजना होगी। अगला पॉइंट था कि एनपीपी यानी कि नेशनल पीपल्स पार्टी को चुनाव आयोग द्वारा आठवीं राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है, एनपीपी को ना। अगला पॉइंट था कि जल संसाधन और नदी विकास एवं गंगा कायाकल्प मंत्रालय को पुनर्गठित करके जल शक्ति मंत्रालय का गठन किया गया। अगला पॉइंट था कि गुजरात के रयोली गांव में भारत के पहले डायनासोर संग्रहालय एवं जीवाश्म पार्क का उद्घाटन मुख्यमंत्री विजय रूपाणी द्वारा किया गया। इसके बाद अगला पॉइंट था कि गुजरात के रयोली गांव में भारत के पहले डायनासोर संग्रहालय एवं जीवाश्म पार्क का उद्घाटन मुख्यमंत्री, अच्छा ये बता दिया मैंने कि विजय रूपाणी द्वारा किया गया। चलिए अगला पॉइंट था कि बांचा गांव जो कि मध्य प्रदेश में है, देश का पहला सौर रसोई वाला गांव बना। इसके बाद था कि भारत के पहले डिजिटल गार्डन का निर्माण केरल में किया जाएगा।
फिर बिहार सरकार ने फैसला लिया कि माँ बाप की सेवा नहीं करेंगे तो जेल जाएंगे, तो माँ बाप के सबको सेवा करना चाहिए, है ना। बिहार के मुजफ्फरपुर में एक्यूट इंसेफ्लाइटिस यानी कि सिंड्रोम यानी कि चमकी बुखार से सौ से भी अधिक बच्चों की मौत हो गई थी, बहुत चर्चा में रहा था ये। तो तंबाकू, और अगला पॉइंट था कि तंबाकू नियंत्रण के लिए राजस्थान सरकार के मतलब चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पुरस्कार 2019 दिया गया। इसके बाद अगला पॉइंट था कि बौद्ध धर्म से संबंधित चौखंडी स्तूप जो कि सारनाथ में है, इसको राष्ट्रीय महत्व का संरक्षित क्षेत्र भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग द्वारा घोषित किया गया। अगला पॉइंट था कि हाल ही में तेईसवां सिंधु दर्शन महोत्सव लेह में मनाया गया। नागालैंड के जुकू घाटी को प्लास्टिक मुक्त जोन घोषित किया गया। फिर अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम की ओर हम लोग चलते हैं तो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम में जून 2019 का पहला पॉइंट था कि Q S world university ranking 2020 में अमेरिका का मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी शीर्ष स्थान पर रहा। फिर अगला पॉइंट था कि हाल ही में जारी यातायात सूचकांक 2018 में विश्व के सर्वाधिक भीड़भाड़ यानी कंजेस्टेड वाले शहरों में मुंबई शीर्ष पर रहा। अगला पॉइंट था कि चौदहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन स्थान जो कि ओसाका जापान में है किया गया, जिसका थीम था मानव केंद्रित भविष्य समाज। पंद्रहवां जी ट्वेंटी सऊदी अरब और सत्रहवां भारत में होगा जो कि 2022 में होगा। चलिए, उन्नीसवां एस सी ओ शिखर सम्मेलन बिश्केक किर्गिस्तान में किया गया। हाल ही में एशिया, और अगला पॉइंट था कि हाल ही में एशिया मीडिया शिखर सम्मेलन कंबोडिया में आयोजित हुआ। अगला पॉइंट था कि न्यूजीलैंड ने दुनिया का पहला वेलबींग बजट पेश किया, जिसका उद्देश्य आर्थिक विकास की दर की जगह लोगों के कल्याण को प्रमुखता देना था। फिर अगला पॉइंट था कि ब्रिटिश हेराल्ड ने एक रीडर्स पोल में नरेंद्र मोदी को वर्ष 2019 का सबसे ताकतवर व्यक्ति चुना है। इसके बाद का था कि हाल ही में कनाडा ने एकल उपयोग वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाया है। इसके बाद था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वितीय कार्यकाल की पहली विदेश यात्रा मालदीव एवं श्रीलंका की रही। अगला पॉइंट था कि सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने बांग्लादेश एवं दक्षिण कोरिया में डीडी चैनल के प्रसारण के लिए समझौता किया। अब हम लोग बढ़ेंगे प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम की ओर।
चलिए, सॉरी दोस्तों, मैं थोड़ा पानी पीने लग गया था। चलिए शुरू करते हैं। प्रमुख आर्थिक घटनाक्रम जो दो हज़ार जून 2019 का अगला पॉइंट था कि लक्ष्मी विकास बैंक एवं इंडिया बुल्स के विलय को भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने मंजूरी दी। फेसबुक ने 2020 में लिब्रा नामक क्रिप्टो करेंसी लॉन्च करने की घोषणा की। विश्व का सबसे मूल्यवान ब्रांड अमेजन बना। जापान ने भारत के पूर्वोत्तर राज्य में चल रही नई परियोजनाओं में निवेश करने का निर्णय लिया, है ना। भारत सरकार ने क्षय रोग के उन्मूलन हेतु विश्व बैंक से 400 मिलियन डॉलर का ऋण समझौता किया। इसी प्रकार है कि अमेरिका ने भारत को GSP generalise system of preferences की सूची से बाहर निकाला। फिर था कि यूएन द्वारा विश्व जनसंख्या संभावना रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या 2027 तक चीन की जनसंख्या से अधिक हो जाएगी। फिर रक्षा एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी में था कि जून 2019 में पहला पॉइंट ऑपरेशन बंदर बालाकोट स्ट्राइक का कोड, ऑपरेशन संकल्प भारतीय नौसेना द्वारा समुद्री सुरक्षा हेतु यानी खाड़ी क्षेत्र में चलाया गया, फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी आते हैं। ऑपरेशन सनराइज टू में भारत एवं म्यांमार की सेनाओं द्वारा आतंकवादी शिविरों को नष्ट करने के लिए संयुक्त ऑपरेशन चलाया गया। रमन 1.0 उपकरण का उपयोग खाद्य पदार्थ में मिलावट की जांच हेतु किया गया। भारत ने अंतरिक्ष युद्ध प्रणाली और प्रगति को विकसित करने के लिए डिफेंस स्पेस रिसर्च एजेंसी यानी कि डीएसआरए के गठन को मंजूरी दी। फिर था कि नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी ने दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन एवरेस्ट के बालकनी क्षेत्र में स्थापित किया, जिसकी ऊंचाई 8430 मीटर थी है, 8430 मीटर है। अगला पॉइंट है कि दिल्ली मेट्रो ने सौर ऊर्जा से मेट्रो परिचालन के बाद बायो बिजली से मेट्रो का परिचालन प्रारंभ किया। अगला पॉइंट का कि हाल ही में डीआरडीओ ने हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटर व्हीकल यानी कि एचएसटीडीवी का परीक्षण अब्दुल कलाम द्वीप ओडिशा से किया। फिर अगला पॉइंट था कि भारत सरकार द्वारा इजराइल से 100 से अधिक स्पाइस बम खरीदने के लिए 300 करोड़ का समझौता किया गया, है ना। फिर था कि हाल ही में इसरो द्वारा वर्ष 2030 तक अपना स्वयं का अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन स्थापित करने की घोषणा की गई। तो ये था जून 2019 का करंट अफेयर्स। और पसंद आए आप सबको तो लाइक लाइक सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना, अपने दोस्तों को भी बोलना, बिकॉज़ इससे मुझे और अच्छा लगता है कि हाँ हेल्पफुल है दोस्तों के लिए, सभी स्टूडेंट के लिए, तो मैं और अच्छा बनाने की कोशिश करूँगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।